जरा सिया अधु थोटी है इशा, इस तुफान में कार्ड ड्राइब करना आगे पॉसिबल नहीं है एक काम करते हैं इस बंगले में ही राद गुजार लेते हैं और फिर सुबह होते ही यहां से चले जाएंगे वो सब ठीक है लेकिन हमें यहां पर पूछना दो पढ़ेगा कि यहां पर रहता कौन है वो तो ठीक है देखते हैं अलो कोई है अलो कोई है हमें हेल्प चाहिए थी एक काम करता हूँ मैं कोई लाइट क्या कैंडल ढूणने की कोशिश करता हूँ तुम यही रुको गॉट इट कैंडल मिल गई इशा कैंडल क्यों मुझा दी उसा इषा..परण कहसे दुख..परण कर दुख स्थिए अचर। काम इशा..पनैं को अचर। इशा..पेधे..पेव..पेजेए वो यहां सकल दिधाओ को? वो हगो? वो हुँएो कि एफ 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 प्टाओ वो एफ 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 हाओ वह! वह... जुए अजुए एगा धुए जुए जुए ऑुए एफ वाँ आवाँ गाइस, I have decided कि हम अपने अगली paranormal activity की documentary इसी हवेली में शूट कर रहेंगे and it's final How can you be so sure कि ये हवेली भूतिय हवेली है भी की नहीं रॉनित, ये कोई ऐसी वैसी हवेली नहीं है ये केशव घड की हवेली है ओ, come on एक मिनिट, तुमने प्रिंसिस नातालिया का नाम तो सुनाई होगा and I'm sure उसकी भयानक कहानिया भी सुनी होगी, right? Are you mad, Sia? इस हवेली में जाने के इजाज़त किसी को नहीं है और पिछले 10 साल से वहाँ पर कोई नहीं रह रहा है I mean, जो लोग वहाँ रह रहे थे वो खुद वो हवेली छोड़ कर कहीं और शिफ्ट हो गए एक मिनिट, स्टोरी तो अच्छी है मुझे लगता है कि हम लोग वहाँ पर शूटिंग कर सकते हैं लेकिन, माडम परमिशन कहां से लेके आओगी वेट अ मिनिट सुनिए ये कोई भूथ तो नहीं है लगता वही रहे यार मैं कौन हूँ इससे तुम लोगों को कोई मतलब नहीं तुम लोगों को खाली इतना ही जानना काफी है कि उस हबेली में तुम लोगों को जाने की इजाजत और वहाँ पर शूटिंग करने की भी इजाजत दिला सकती हूँ और हाँ उस हवेली में शूटनी करने पर मैं तुम लोगों को पैसा भी दूंगी ये बात कुछ समझ नहीं आई कुछ सोचने समझने की ज़ुरत नहीं है तुम दोनों बस शूट की तयारी करो और एक और बात कि जब तक ये शूट पुरा खतम नहीं हो जाता तो पॉस को इसकी कोई ख़बर नहीं होनी चाहिए सिया तुम कुछ जादा ही रिस्क नहीं ले रही मैंने डिसाइट कर लिया है हम केशयोगर की हवेली ज़रू जाएंगे ये लो हवेली किचाबियां क्या सोच रही हो लो पकड़ो लेकिन लो एक बात बताओं तुम लोगों को नतालिया में वजपन से ही बहुती कुरूर इंसान और सैतानी सोच के लक्षड थी और इसलिए उसको उसी के कमरे में बन करके रख दिया था जानते हो क्या हो लग दिन थे क्या उसने खुदी उस कमरे में आग लगा ली और उसी आग में जलकल मर गई ओ गोड फिर ये हाद्सा सन दो हजर आठ में हुआ था और उसके बाद उस हवेली में नतालिया का भूद अलग अलग लोग में दिखने लगा कभी बचपना तो कभी जवानी और उसी साल उस हवेली में राज परिवार के दो लोग और आत्मात्या कर ली थी पांस लोग उस हवेली को छोड़कर चले गए और उस दिन से उस हवेली में कोई भी कभी भी वापस नहीं आया बस एक आदिमी है जो हवेली की देखबाल करता है कहते हैं कि नतालिया की आत्मा उस हवेली में कईद है केद हां जो वहां से बाहर नहीं आप आ रही है और हां एक बात याद रहे उस हवेली में एक बंद कमरा है उस कमरे को खोलना तो दूर, उसके आस पास भी मत भटकना, क्योंकि वो कमरा नतालिया का है, समझ गए ना, समझ गए ना तुम लोग, अरे रुक रुक रुको, रुको गाड़ी रुको, अरे, बट, क्या हुआ, मुझे इधर ही उतरना, इधर ही उतरना है, लेकिन, लेकिन, मुझे कुछ काम याद आ गया, तो मुझे इधर ही उतरना है, अब मैं तुम लोग के साथ आगे तक नहीं जा पाऊंगी, रुको, रुको, अरे, सुनिये तो, एक सगिन, एक सगिन, एक सगिन, सुनिये तो, अरे, ये क्या बात हुई, कमाल है, ऐसे ही चले गई, चले गई क्या हुआ गाइस, हम तो चलें, क्योंकि मुझे तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग लगी ये स्टोरी, क्या बोलते हो, देखो याद, सब कहानियों की तरह ये कहानी भी अच्छी तो है, पर मुझे लगता है कि इस कहानी में भी ड्रामे का थोड़ा तड़का मारना ओ यार हम तो होटल जाने वाले थी ना, होटल शेहर के अंदर है और हवेली रस्ते में पहले बढ़ती है तो मैंने सुचा तूना हवेली देख ले, कल के शूटिंग की प्लैनिंग भी कर लेंगे, इजाक्ली, चल ठीक है, कोई नहीं यार, एक सिकिंड गैस, हलो, जी स्पी क्या हुआ है, क्या हुआ है, होटल की बुकिंग की कुछ प्राबल्म होगे, और में और भी जाना होगा, तुम लोग एक काम करो, तुम लोग हवेली को पूरी तरह देख लो, आराम से, और फेली थी वाटल, ठीक है? चालो, ठीक है, बाई, बाई, तो किसी हो, क्यारी आरी चाबी, ओ, सॉरी, तू भी यार, सॉरी, बाई, पहुंच जाना आराम से, ओके है, ओके, अजीब बात है, यार, दर्वाजा खुलाई था, तो चाबी क्यों दी? अवे छोड़ना, क्या फर्क पड़ता है? सही है यार, एकदम मस्त, अच्छी हविली बनाई है, यहाँ पे तो कोई रहता नहीं न, तो फिर मुम्बत्या किसने जला दी? अरे, वो लेडी बता रही थी न, एक सर्वेंट है, जो आता जाता रहता है, हाँ तो, शाहिद उसी नहीं जला ही होगी, राइट, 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 कोई है, एनिवन या, हेलो, इतरा, क्या हुआ, वो दिख, कितनी खुबसूरत है, यार, प्रिंसेस नाटालिया सच में बहुत खुबसूरत थी, बहुत जल्दी मर गई विचारी, चल देखते हैं, यहाँ पे कोई डरावनी लोकेशन, जाम शूटिंग कर सके, एक काम कर, तू वहाँ जा, मैं यहाँ देखता हूँ, चल, ठीक है, ज़ वार कता है, प्रिंग कर सकती है, यहाँ खुबसूरत थी, यहाँ जिए हुबसूरत थी वआ यड्यामुूणूू writes दो ज्यान आहादूंू अजा हो औरेको ओष्योंू एड़ी। तर्ष्यान आहादू क्लिया देनी की वप्यान निया हम वें। वह एए निया यह हुआ हुआ बच्ची, यह बच्ची? कहां गे? अभी तुम यही थी? वही थी? रॉनित, हम रॉनित! रौनत, प्लीजेस रहनी अफ्मीजिस मैयउर मैयूर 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 करे रहन मैयूर, मैयूर कहा है मैयूर बॉलन मैयूर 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 जबाए मैयूर दर्वासा कॉल जबाए जबाए एक बात याद रहे उस थमेली में एक बंद कम रहे उस कम्रे को खोलना तो दूर उसके आस पास भी मत भटकना मैयूर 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 कहा है तू मैयूर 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 इक कैसे हो क्या बात है इंदर अर्चनली फोन करके मुझे क्या बुलाया अब खुदी चल कर देख लो अब आओ साब जी मैने तो पुलिस को इनफरम कर दिया से मगर हुआ क्या मैयूर यह यह सब क्या है यह सब कैसे हुआ कैसे हुआ यह मनने क्या पता साब जी किसे किया यह सब साब जी मनने तुम्हें कितनी बार बोला था कि इतनी दारू मत भिया कर लेकि साब जी दारू की कसम मनन बिल्कुल ने पता कैसे हो गया यह सब अमाइ गड़, मैं तुम्हें निकाल दूनगा। मैं निकाल दूगा। इन्दर नाश कर दिया ए इन्दर तुने। नहीं शबड़्यी नहीं इन्दर नाश कर दिया। माइ गड़ यह क्या हो गया अब नतालिया को कोई नहीं रोक सकेगा उसकी आत्मा यह से निकलने में कामियाम हो गई है कितने मुश्किस से उसकी आत्मा को मैंने कैद करके रखा था यहाँ लेकिन वो आजाद हो गई वो अब हम पांचों के पीछे आएगी हमें खत्म करतेगी राजपरिवार के किसी भी सदसको वो नहीं छोड़ेगी वो वो हम सब को मार डालेगी मार डालेगी हो सब्सक्षाब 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 सब्सक्रीड करते अनुवरसरी मालव तांक यू और विष्ट यू थे सेम आपको क्या लगा कि हमारे शादी के इतिस साल होने के बाद भी हमारा प्यार आपके लिए कम पढ़ जाएगा आप वर्ल के बेस्ट हस्बेंट है वो तो हम है एनिवेज, लेट्स एंजॉई दे पारी आपके लिए एक सर्प्राइज है या लेडीज और जेंटिनमें अब विषाल जी की तरफ से उनकी वाइब सुनैना के लिए एक खास सॉंग परफॉर्मेंस वट अपन आप गाना क्यूं निगा रहे है आपकी ये परफॉर्मेंस के लिए मैंने बहुत बड़ी पेमिंट की है चलो, कम ओन, सिंग नाओ अपने मुझे इंवाइट नहीं किया नाटालिया? कोई कहीं नहीं जाएगा अभी मेरी परफॉर्मेंस बाकी है जन्दा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी आखोंगा पारा के तू जीती हूँ मैं बस तुझे देखने पर तू दे दिनू का सहारा है तू हाहा यहाईब बस तू कुषे, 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 कुषे कुषे आजिए Mr. Arjun, Don't worry. आजिए फिर सुजी आप जो झो कुछी बोल रहे हैं, आप और नहीं समझ नहीं क्या हो रहहा है नतालिया की आत्मा आजाद हो गई है वो हमने ने छोड़ेगी ये मेरी बहन अनुश्का है कजन और मैं अर्जुन हम दोनों को पलिस प्रोडेक्शन की जरूवत है प्लीस अलपस प्लीस अलपस चाचा जी अर्जुन बेटे नतालिया की आत्मा एक पूकी शेर्णी की तरह हम सब का खोन पिने के लिए बीछे पड़ी हुई है बड़े चाचा जी हमें बहुत डेर लग रहा है पतानी अब आगे क्या होगा एक्सक्यूज मी आप इन्हें आराम करने दीजे प्लीज और ये कुछ दवाईया है ये ले आएए जिलाता हूँ हम आते हैं चाचा जी चलो अनुश्का हमें ये समझ भी नहीं आते कि नतालिया की आत्मा यहां तक पहुचे कैसे क्यूंकि नतालिया की आत्मा हवेली से बहार निकल गई है जी आप मैं सिया मुझे पता है कि नतालिया की आत्मा हवेली से बहार निकल गई है क्योंकि उसी रात उसने मेरे टीम मेंबर्स को अटैक किया और उन्हें मार दिया एक मिट, एक मिट, एक मिट, आपके टीम मेंबर्स अब, आप हैं कौन? मैं गोस्ट बस्टर हूँ मतलब मैं और मेरी टीम पैरनॉर्मल अक्टिविटीज पर डॉक्यूमेंटरी बनाते हैं मैं इसलिए आई हूँ ताकि मैं आप लोगों की मदद कर सकूँ मदद? क्यूँ? क्यूँकि मैं नतालिया को रोपना चाहती हूँ उसने मेरे टीम मेंबर्स, मेरे दोस्ट रॉनित और मैयूर को मुझसे छीन लिया है और मैं नहीं चाहती कि वो और लोगों की जान ले नतालिया सबसे बदला ले रही है क्यूँकि उसकी लाइफ के 22 साल तक उसे एक कमरे में कैद करके रखा गया उसकी मौत उसकी खुद की लगाई हुई आग से जलकर हुई और हम उसे नहीं रोक सके और उसके मरने के बाद उसने हमें मजबूर कर दिया हवेली छोड़ने को पर अब उसकी आत्मा इस हवेली के कैद से बाहर आ गई और हम शौर वो हमें निशाना जरूर बनाईगी हाँ I understand पर इस वक जरूरी यह है कि हम सब लोग साथ में रहें और जितना हो पाए हमें बाहर जाना अवाइड करना होगा सॉरी बढ़ हमें चाचा की दवाई लेने जाना है मैं भी साथ चलती हूँ आपके चलो चाचा जी चाचा जी पटे आज क्या हुआ क्या हुआ आज मुझे सिंगिंग कॉपटीशन में फार्स पेज मिला अच्छा सिंगिंग कॉपटीशन में क्या गया सुनाओ मुझे चंदा है तू मेरा सूरज है तू ओ मेरी आँखों का तारा है तू जीती हूँ मैं बस तुझे देखकर से तोटे दिल का सहारा है तू अच्छा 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 मुझे माफ कर दो मुझे कुछ रे करना मुझे माफ कर दो अब भी मेरे साथ लुका छुपई का खेल खेल रहे हैं अच्छा अच्छा आत्मा को हवेली में रखे जुल्री बॉक्स में कैड करके रखा था ताकि वह बाहर ना सके अच्छा तुम दो लो कोई ऐसी आउरत कु जानते हो जो जुक्के चलती हो चुक्के चलती है या मैं तु नहीं जानता किसी को मैं भी नहीं जानती हो पर क्यों इसलिए क्योंकि वो ही आउरत थी जिसने मुझे उकसाया था हवेली में जाने के लिए I don't know कौन थी मुझे उससे मिलना होगा इक मटा हलो मिश्टर अरजुन जी बोलो हां सर आप यहां किसी बच्ची को लेकर आये थे बच्ची अंसर वह मिश्टर लालीजी के आइसी और जी रूम में गई है उसने वाइट फ्रॉग पहनी हुइए वाइट कलर की फ्रॉग नाटालिया बच्पन में वाइट कलर की फ छाचाजी छाचाझी छाचाझी मेले रास्ते से हर्चा जोए पर हम कहां जा रहे हैं अनुश्का मैं तुम एपिब्स काम करते हैं मुझे निलता अर्जन अनुष्का अप कुई और चाही है जाहार तुम्नोंडों सेफ हो सकते हो लिक्रफी ओनली प्लेस शेया तुम हमें भी लेज़ाओ उसे कुई फर्क नहीं पूलने वाला है इस आत्मा ने नजाने कितने लोगों की जान लिये कितने हजारों लोगों को मारा है मुझे नहीं लगता कि तुम हमें उस आत्मा से बचा सकती हो भरोसा रखो अर्जू हम कोई ना कोई तकीब जरूर नेंगी नकालिया की आत्मा से चुटारा पाने को यह अच्छानक से आंधी तुपन कैसे आग गया यह नकालिया कावारी है वो हमें पूरी तरह रोखने की कोशच करे और हमने ही रोखेंगे अर्जून यह थो जाए फास्ट प्रीज हाँ नहँ नहँ हाँ व्ँख अर्ण व्ण पिजयों, पिजयों! इससे पहले नतालिया के आत्मा फिर से आजए हमें यह से निकल लाओगा मेरे ओफिश्यर बाओगा चला जल्दी जल्दी सीटा सीटा जल्दी आओ जल्दी आजब दूआ आज़ी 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 जल्दी जल्दीटा गाइस, जुझे आज़ी जल्दीडा एज़गा है। ज़ज़के किर नतालिया को दूर अखनी का अच्छला आख अभर देखना से डरती है अगर तुम्हें नोटिस किया होगा कि जब ब्लास्ट खुआ था तो उसकी आत्मा मासिक आया वो गई थी क्योंकि नतालिया की मौत आग में जलकर हुई थी इसलिए उसकी आत्मा आग से डरती है पर एक प्रॉब्लम है क्या? कि ये कोई पर्मनिन्ट हल नहीं है इतने मासूम लोगों को मारते की ओ शिट क्या अग्या ओके क्या अग्या क्या अग्या कुछ नहीं होगा क्या आराम से आराम से प्लीस बड़कर तुम्हे दराव प्रॉस क्या है ये सब बस तुम लोग बिना मुझे पताये हुए बिना मेरी परमेशन के केशवगट की अवेली चले गए वहाँ पर नधालिया की आत्मा को असाथ करवा दिया और उस खौफलाग हमले में मारे टीम के मेंबर मारे गए क्यों किया तुमने असा जस टेल मी वाई सर सर मैं तो एक एक साइटिग प्रोजेक की तलाश में थी सर सर मैं आज तक केशवगट की हमेली ही नहीं गई हूँ और नहीं कोई मेरा इरादा था वहाँ बेशूट करने का ये तो बस मुझे एक फोल है मुझे बोला गया वहाँ जाकर शूट करो और उसी में रॉनेत और मयूर मारे गए ये तो सर मेरी किसमत थी कि मैं उस दिन होटेल में उनका वेट कर रही थी और मैं बच गई सर सर मुझे कॉरा बिली थी और वो बहुत जादा डेस्परेट थी सर वो उसी ने मुझे का था और वो ही मुझे उक्सारी थी किया जा रहा है उस आत्मा को आजाद करने के लिए सर वो औरत ही इसके पीछे कौन थी वो औरत कौन की वो औरत तुम्हें कॉंटक कैसे किया उसने सर मुझे लगता है उसने कुई मेरे टीवी शो देखा और उसने मुझे वहीं से कॉंटक किया सर उस औरत को डूढने के साथ साथ हमें राज परिवार के मेंबर्स को भी बचाना होगा सर खेदो भी हुसी परिवार कें सर रहमेरी ने बचाना होगा वाट अधु दर्दू अधु दर्दू अधु अधु पो विखेर अधु अधु नुग स्वकर्ण जया Ohhh एलो, एलो एलो एलो, को एलो, को एलो – धीती... दीदी चलो अनुष्का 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 दीदी मतलब मतलब नताल्या मेरी सगी बेहन है मेरी बड़ी बैहर उसको सारी उम्रे एक कमरे में कैद करके रखा गया इक पिंचने में कैद पंची की तरह रखा गया क्यूंकि क्यूंकि इसली वह बिमार थी या क्यूंकि उसके मामाब मर गये थे हमारे चाचा चाचा सारे कसल सब ने उसके साथ 9 करों जैसा बढ़ाव किया क्यों और अगर वो इस सब का मतला ले रही है तो क्या कलग कर रही है हां मैं नहीं तुम्हें फोन करवाया था मैं चाहती थी कि तुम्हारी वज़े से नत्ाखलीय आसमा अगर और वह रा हुआ मैं वह नहीं जा सकती थी क्योंकि जो भी वह जाता नतालिय के अत्मां उससे मार देती और वह आरज जो मुझसे मिलने आए थी, वो? वो हमारी नानी है, हमारी नौकरानी. मेरे ही कहने पे उसने हैसा किया. तुम्हें क्या लगता है, Anushka? तुम्हें नतालिया की आत्मा छोड़ देगी? जैसे उसने बेगुनाओं को मारा है, वो तुम्हें भी मार देगी, शिवल के लिए, थिंक अबाउट इट? मैं जानती हूँ, क्योंकि जब आपके बंगलो पे आई थी, मैं समझ गई थी, क्यों हमेंसे किसी को नहीं छोड़ेगी? अनुश्का, तुम्हें अब हमारी भज़ध करनी होगे. हमें जूलिया की आत्मा को फिर से उसी जूल्री बॉकस में बंग करना होगा, जहांसे पिछारे रानत ने उसे असाद किया था. हम Natalia की आत्मा को हवेली में रखे जूलरी बॉक्स में कैद कर सकते हैं पर वह तब ही होगा जब हम उसे जूलरी बॉक्स में आने के लिए मजबूर करेंगे लेकिन उसकी आत्मा बहुत शक्तिशाली है हम ये सब कैसे करेंगे मेरे पास एक प्लान है दूर दूरी, सब कुछी कुछ आएगा, कुछ करते है यह मौसल फिर से बदल रहा है ना आज कुछ बहुत पुरा होगा या पुराई का अन्त होगा अर्जुन, अर्जुन रुखो, उसे लग जाएगी अरे तुम भूल रहे हो, वो एक भूत है उसे कुछ नी होगा, उसे कोई चोटनी लगेगी अनुष्का, आमें यहां नहीं रुखना है, अर्जुन तुम चलो अर्जुन चलो, जल्दी चलो अर्जुन, उसे आम्यदा मेरे कहाँ था ना अर्जुन जल्दी चलो आम ही जल्दी पहुंच रहा है वाँ पे या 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 कमांच जल्दी का इज जल्दीक綝्ञव कखो जल्दी जल्दी गरो कि थिंआ अँठकria अँठक है अहन बाता है तुम दुनों को प्लान तो पता है ना हमें अपनी प्लान के मुताबबक चलना है जाओ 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 अनुश्का यह लो तुम जानते हैं तुमें क्या करना रहे है जाओ अब पहले तुम्हें मुझे मारना होगा मैं ही हूँ जो तुम्हारे हो तुम्हारे परिवार के बीच में आई हूँ मैं तुम्हें कुछ नी करने दूंगे उन्हें समझे तुम अलुम्हें तुम्हें मैं तुम्हें तुम्हें जाओ अचे तुम्हें बीचा है इए बस बहुत हुआ यह खेल हमसे शिरू हुआ तो और हम इसे खतब होगा सिया को मारने से पहले तो मैं मुझे मारना होगा मुझे बैस खतव से खत्व बैसे खत्व होगा यह खत्व बसुआ है अँज़ जब सुआग मारने यह you भीत अजिह प्रफ़ झाल ए झाल पे उन एड़ार उने ए प्ड़ड़ ए बाड़ कि अँ़ ए जो पींग हां. आजुन! आजुन इन ए ए वींग हां! आजुम प्रफ़ार उननुर जड़ार ए ए ए ए ए उ ए, ए घ ए ए, ए ए, ए ए, ए, है! ए, ए, हम ए, ए ए. आप जते हयं जते हुं एर स्यट्सके शोखरIES में जती है उर अच्ट वॉॉॉॉॉॉॉॉॉॉॉॉॉ Gए ख्रुंस, लूचॉॉilation हुआ है!!! झाल